हेलो एवरिवन कैसे हैं आप सब देखिए आज मैं आपको यह डिफरेंट शेप का डोरमेट बनाना सिखाऊंगी तो फ्रेंड्स यह मैंने चुनियों से बनाया है पहले भी मैंने इस ताइप का एक डोरमेट डाला लेकिन यह उससे बिलकुल अलग डिजाइन का है उसमें फ् मैं इसको कैसे बनाया है इसको भी फ्रेंड्स मेने पुरानी चुनियों से बनाया है आप यह देखिए मैं बिलकुल स्टार्टिंग से आपको बताऊंगी तो design को समझने के लिए प्लीज वीडियो को आप end तक देखिए यह देखिए फ्रेंड्स इस कलर से मैं आपको हभा देती हूँ बीगनर्स के लिए सबसे आसान तरीके के यह फंदे हैं। कि आप जैसेと दालते हूँ वैसे भी आप इसमें डालिएगा लेकिन जिसको बिल्कुल भी नहीं डालनी आते वो ऐसे इसको डाल सकता है। यह देखिए बिल्कुल आसान तरीका है फंदे डालने का यह देखिए ऐसे आप इसमें फंदे डाल लीजिए जितने भी आपको इसमें फंदे डालने हैं तो फ्रेंट्स देखिए यह मैंने इसमें यह 28 फंदे का मैंने बनाया है और यह मैंने 28 फंदे डालके इसमें एक मैंन बनानी शुरू कर देंगे, तो कैसे बनाएंगे, पहले वाले दो फंदे हम ऐसे ही उतार लेंगे, और ये जो फ्रेंड्स आपकी पट्टी होगी, आप इसी को भी इसके अंदर ऐसे रोल कर लेजिए, ये दोन्नों तरफ से हमें उल्टा उल्टा बना के कम्प्लीट करना, दोन्नों तरफ से हम उल्टा उल्टा इसको बनाएंगे, देखिए, ये पट्टी मेरी यहां पे छोटी होगी, इतने जब बच जाए फ्रेंड्स, जभी आपने जोएंट लगाना है, अच्छे से आपका जोएंट लग जाएगा, ये दो फंदे हम इस साइड छोड़ देंगे, और हम यहीं से वापस से मूड़ जाएंगे, ये फर्स्ट वाला फंद आप ऐसे ही उतारना और इसको हम बनाएंगे, इसको आप ऐसे अंदर ले लिजिए, एक्स्ट्रा को आप बाद में सीजर से काट देना, तो देखिए फ्रेंड्स, इस साइड से भी मैं आपको बना के एक बार दिखा दूँ, फिर मैं उपर का आपको थुड़ा सा बना के दिखाऊंगे, ये तोनों तरफ से हमने ऐसे ही उल्टा उल्टा बना के ये रो हमें कम्प्लीट करनी है, तो दो फंदे हमने इस साइड से छोड़ दिये थे, दो साइड से छोड़ दिये और फ्रेंड्स, दो हम इस साइड से फिर से छोड़ देंगे, ये देखिए ये दो हमने पहले छोड़ दे थे दो हम इस बार छोड़ देंगी ये तो चुन्नी का ही इसमें से इंकला हुआ है ये एक्स्टा फंदा नहीं है तो देखिए यहीं से हम वापस से मोड़ जाएंगे तो फ्रेंट्स दो इदर से मैं इस बार छोड़ दूँगी, दो दो करके 5 बार मैं इधर से छोड़ दूँगी, और 5 बार मैं इधर से छोड़ दूँगी, तो 20 फंदे हमारे छोड़ जाएंगे, 8 फंदे मेरे बीच में बच जाएंगे, तो मैं इसको इतना बना लेती हूँ, आगे बताऊंगे फिर हमें क्या करना है ये देखिए एक दो तीन चार पाँच ये मैंने दस फंदे दो दो करके छोड़ दिये हैं और देखिए इस साइड भी हमने एक दो तीन चार पांच दो दो करके फंदे छोड़ दिये हैं और ये बीच में मेरे यहाँ पे ये आठ फंदे बचे हुए हैं तो हम इनका अब हमें क्या करना है देखिए इनको हम घटाएंगे नहीं इनको हम सीधा ऐसे ही बनाएंगे और हम यहीं से मोट जाएंगे हमने बीच में दो रो उतार ली अब देखिए यह फ्रेंट्स हमारे यह चोड़े हुए फंदे हैं तो इन में से हम दो फंदे इस साइड से इसमें ले लेंगे यह देखिए यह हमारे पास चार जोड़े बच गए और हम यहीं से वापस मोट जाएंगे दो, तेन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, और ये दस आठ थे, दो हमने उस साइड से मिला लिये, तो ये हमारे बन गए दस तो देखे, जैसे ये इदर हमने छोड रखे हैं, इस साइड से भी हमें दो फंदे, जैसे उदर से हमने इसमें एड किये हैं, इसमें हम एड कर लेंगे और हम यहीं से वापस मुड़ जाएंगे तो friends दोनों तरफ से हमने दो दो फंदे add करते हुए इसकली को बिल्कुल end तक हमें complete करना है यह यहां तक मैं सारे दोनों तरफ से जैसे हमने फंदे छोड़ दे थे ऐसे ही मैं इसमें एक बारी दर से और एक बारी दर से मैं add कर लूँगी और इसकली को complete करूँगी देखिए इस side के मैंने सारे ही इसमें ले लिये ही side के last के दो बचे हुए हैं तो इनको भी हम इसमें add कर लेंगे और friends अगर आपको बीच में gap लगे तो gap भरने के लिए बीच में से एक आप फंदा उठाना और इसके साथ दो काई कर देना तो विल्कुल आपका बीच में gap नहीं रहेगा यह देखिए यह हमारी कली बनके complete हो गई यह देखिए यह हमारी right side है यह आप किनारी देख सकते हो यह हमारी wrong side है अब हमें यहां पे second color इसमें लगाना है तो देखिए आप friends यहां पे वोई color लगाए जो आपने बीच में कली के बीच में जो आपे color देऊगे वोई color आप यहां से सबसे first row उसकी उतारना तो ध्यान से देखिए यह मेरे पास 28 फंदे हैं अब friends में इसको half में डिवाइड कर दूँगे इसको आप थोड़ा सा चिंच के tight कर देजिए तीन, च्यार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा और यह चोदा और मैं यही से वापस से मोड़ जाओंगी इसको हम ऐसे ही उतारेंगे और यह row मैं उतार के complete करूँगी उपर आपने friends दो color लगाने हैं सिंगल कलर से भी आप इसको बना सकते हैं लेकिन मैंने दो कलर लगाई हैं अगर आप इसमें दो और कलर उपर एड़ करो जैसे मैंने किये हैं तो एक कलर की आप दो रो ही उतारना लास्ट वाले को हले से सीधा बना देंगे इसको आप खीच लेजिएगा अब यहां से हम अपना एक कला और इसमें हम एड़ करेंगे देखिए यह भी मेरे पास चुननी है तो उपर से में इसको एड़ कर लोगे पहली बार हमने फ्रेंड्स चोदा फंदे बनाए थे अब मैं इससे तेरा फंदे इसमें बनाओंगी और यह जो हैं हमारी पिंक वाली पत्ती है इसको हम काट देंगे और इसी के अंदर यहां पे हम इसको ले लेंगे एक फंदा ब्लैक का छोड़ देंगे और यहीं से बापस मुड़ जाएंगे अशरी में पत्ती है जाएंगे आए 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 इसको थोड़ा साथ खेच लेज़ेगा अब देखिए इस पट्टी को हम अंदर कर लेंगे और अब हम ब्लैक से बनाएंगे और रॉंग साइड से हम इसमें कलर चेंज करेंगे तो देखे फ्रेंड्स मैं यह रोर उतार के आपको दिखाऊंगी फिर में इसको हाफ फ्लावर बना के दिखाऊंगे यह देखिए और हम यही से वापस से मुड़ जाएंगे तो देखे फ्रेंड्स एक एक फंदा मैं दर छोड़ती जाऊंगी और इसमें सेकिंड कलर अटेच करती जाऊंगी आप देख सकते हो यह मेरा इतना ही फ्लावर बना हुआ है ऐसे हम इसको बना के यहां तक हमारे दो दो फंदे बच जाएंगे जब तक मैं इसको बना लेते हुए तना आप भी बना लीजिए फिर मैं आगे का बताऊंगे हमें क्या करना है देखिए हाफ फ्लावर मैंने बना के कंप्लीट कर लिया है यह दो फंदे मेरे पास बचे हुए हैं एंड में तो देखिए इनका हमे प्लया लेखे ही पास बनालें ओ कि यहीं से बापस मुड़ जाएंगे कटिन इसको हम उतार लेंगे और इसको हम सीधा भी बनाएंगे चैनल इसको सीधा बनाने से यहां से हमारा बहुत ही प्यारा डिजाइन बनके कंप्लीट हुगा अब यह देखित हा फ्लावर हमारा अब हमारे पास यह वाला कलर हम लगाएंगे क्योंकि आगे हमारा यह वाला फंदा है आप अगर इसको डबल कलर से बनाओ या मल्टी कलर में बनाओ तो वह यह दागा लेना आप जो आपने आगे फंदा इसमें एड़ करना है तो देखिए दो हम इसमें बना लेंगे और यह हम इसमें एड़ करेंगे तो अगर यहां पे आपको बीच में यह लगे की गैप जादा है तो आप एक फंदा ऐसे उठाके यह देखिए और आप इसके साथ एड़ कर लीजिए लेकिन दो काई काप में जरूर करना यह देखिए और हम यहीं से वापस मुड़ जाएंगे द्यान से देखिए यह हम ऐसे ही उतार लेंगे यह हम बनाएंगे और इसको हम सिधा बना देंगे यह देखिए अब हमें अपना ब्लैक कलर लेना है क्योंकि मेरे पास ब्लैक है और आगे हमें ब्लैक का फंदाहिस में एड़ करना है और इसको फ्रेंड्स अब थोड़ा सा अब हर बार खींच देजेगा देखिए फिर से आपको गैप लगे गैप लगेगा यहां पे बीच में फिर से आप एक फंदाह से उठाए और इसके साथ दो का एक कर देजिए और हम यहीं से वापस मोड जाएंगे देखिए फ्रेंड्स मैं आपको दिखा दू जो हम बीच में सिफंदा उठाते हैं गैप बरने के लिए उसकी भी एक देखिए यहां पे बीच में डिजाइन बनके कंप्लीट होगा यह देखिए यह देखिए आप देख सकते हो यह बीच में यह कैसी बेल सी चोटी सी बन देखिए दो हमारी लाइन मिल गई यह इसके साथ मिल गई और यह इसके साथ एक रो और मैं आपको उतार के दिखा देती हूं इसको हम पीचे कर लेंगे इसको आगे ले आएंगे इसको आप हमेशा फ्रेंट्स देखना पट्टी को पीच्छे दबा लोगे तो यह पीच्छे भी हमारे एक बहुत अच्छी फिनिशिंग के साथ इसका किनारी बनेगे यह देखिए यह हमने चार बना लिए अब हम यह बनाएंगे तो फिर से देखिए अगर ऐसे बनाएंगे तो यहाँ पर बहुत बड़ा हमारा होल दिखाई देगा तो इसको बढ़ने के लिए एक फंदा देखिए उठाया सिंपल और इसके साथ आप दो का एक कर देजिए इसे ही हम इसका एंड करेंगे जब यह हमारा फ्लावर कंप्लीट होगा लाइन से लाइन हमारी मिलेंगी तो देखिए फ्रेंड्स यह पहले है ना हमारी आप देखिए यह लाइन मिल गई फिर ब्लैक वाली फिर यह ग्रीन आपकी बार फिर हम ब्लैक से बनाएंगे फिर ग पूरा हो गया है एक फंदा मेरा ब्लैक बचा हुआ है वो मैं आपको बना के दिखाऊंगी यह देखिए सारी हमारे बिल्कुल कितनी सफाई के साथ लाइन से लाइन मिले है यह देखिए नीचे लीफ इसकी विए शेप निकलाई है और यह उपर हमारा आप देख सकते हो फ्र इसको फ्रेंड्स आप में एक्स्टा पट्टी को कट कर दीजिए इसको हम इसके अंदर ही लेते चलेंगे बाद में फ्रेंड्स कोई भी एक्स्टा निच्चे दिखे तो आप उसको कट कर दीजिए वैसे बहुत ही सफाई के साथ यह बनता देखिए रॉंग साइड से भी कहीं पे भी आपको इसमें नोट लगाने की जुरूरत नहीं यह जो हमारे एक्स्ट्रा हैं हमने अंदर ले रखे हैं आप इनको बाद में सीजर से जब आप फिनिशिंग करो तो काट देजिए हमने फस्ट रो ब्लैक से उतारी थी फ्लावर की तो लास्ट में हमारी ब्लैक ही है तो देखिए फ्रेंड्स यहां पे गैप ज्यादा है तो हम एक फंदा उठाएंगे अगर आपको और ज्यादा लगे तो फ्रेंड्स आप दो फंदे भी बीच में उठा सकते हो दो तो दो का एक कर देना देखिए यह हमारा यहां पे गैप भर गया और आपको पिंक के बीच में लगे तो एक और इधर से उठाएंगे और आप इसके साथ दो का एक कर दीजिए तो देखिए और यह हम सारे ही फंदे फ्रेंड्स से ब्लैक से बना लेंगे इसलिए मैंने जो आपकली के बीच में जो हम दो रो उतारते हैं वह हम उतार लेंगे बीच में फ्रेंड्स थोड़ा सा ब्राइट कलर होता है तो उसकी ज्यादा हां लुकाती फ्लावर में यह देखिए राइट साइड से भी हम इसको उतार के कम्प्लीट करेंगे एक कली और एक फ्लावर फ्रेंड्स मैंने कम्प्लीट आपको बना के दिखा दिया इनी को आपने कंटेन्यू रिपीट करते जाना है और अगर आप हर कली अलग-अलग कलर की बनाना चाहो तो आप इसमें अलग-अलग भी बना सकते हो और उपर अगर फ्लावर आप एक कलर का बनाना चाहते हो प्लेन कलर का तो एक कलर का भी बना लीजिए जैसे हमने दो कलर लगाई हैं आप अपना सिंगल कलर लेके चलिए लेकिन बनाने का तरीका सेम रखना कलर आप कोई वीज में अपनी च्वाइश से लगाना यह देखिए लास्ट वाला हम ऐसे सी दावदार लेंगे और देखिए फ्रेंड्स यह मेरी पट्टे भी खतम हो गई अब हम क्या करेंगे यह देखिए एक फ्लावर और यह एक लीफ हमारी बनके कंप्लीट हो गई यह देखिए फ्रेंड्स इसकी चकोर शेप आई हो उपर से बहुत ही अच्छी लगती है फ्लावर के बीच में और एक कली हम इधर अब बनाएंगे अपने उसी कलर से अब हम स्टार्ट करेंगे तो फ्रेंड्स आप इसको ऐसे भी इसके अंदर ले सकते हो ध्यान से देखिए यह देखिए बाद में हम इसको कट कर लेंगे थोड़ा सा इसके अंदर ले आएंगे लपेट लपेट के ताकि यह पक्का हो जाए देखिए अब हमने दूसरी कली की यहां से स्टार्टिंग कर ली है जैसे फ्रेंड्स मैंने आपको फंदे डाल के दिखाए थे यह वह यह वाली स्टार्टिंग अब आपकी हो गई कि दूसरी कली की मैं आपको स्टार्टिंग करके बताऊंगे कैसे करनी है अगर आपको सेकेंड कलर लगाना हो दूसरी कली का आप मल्टी कलर में बनाना चाहों तो आप यहां से जैसे मैंने पिंक जोड़ा है यहां से आप अपना कोई भी कलर इसमें लगा लीजिए और सारे ही फंदे आप बना के दूसरी निडल में उतार लीजिए सारे ही फंदे हम इसमें बना लेंगे यह देखिए फ्रेंड्स जैसे फ्रेंड्स मैंने फंदे डाले थे डाले हैं जैसे आपने यह वही कलर जैसे आप मानलो आपने फंदे डाल लिए और एक रो हम और इसमें राइट साइड से सीधी सीधी बनाके उतारेंगे यह फ्रेंड्स आठ कली में बनके कम्प्लीट होगा आठ कली बनेंगी कली के साथ फ्लावर बनेगा आठ कली तब आप बनाओगे बार बार रिपीट करोगे जब यह आपका डोर मेट बनके कम्प्लीट हो जाएगा यह देखे यह हमने उतार ली अब क्या करेंगे फ्रेंड्स से आप दो फंदे इदर से और दो इदर से हम ऐसे ही इसको छोड़ना शुरू करेंगे पांच बार हम इदर छोड़ देंगे जोड़े के हिसाब जरू पांच बार इदर छोड़ देंगे बीच में आठ फंदे बच जाएंगे फिर आप वहां पर बीच में दो रो उतार के उल्टी तरफ से और सीधी तरफ से और फिर से आप दो दो फंदे जैसे फ्रेंड्स हमने यह पर नीचे किया था वापस से इसमें एड़ कर लेना तो देखिए आपकी एक लिबन के complete होगी फिर फ्रेंड्स आपके जितने भी फंदे हो मानलो आपने 40 फंदे का बनाया है तो 40 फंदे आपे हाफ हाफ टिवाइड कर लेना 20 फंदे छोड़ देना और बीस फंदों पे आप ये फ्लावर बना लेना जितने भी आपके पास फंदे हो हाफ हंदे पर ये आपका फ्लावर चकोर शेप का बनके तयार होगा तो देखे फ्रेंड्स कंटेन्यू बनाओंगे इसको मैं बनाओंगी ये भी देखिए कितनी प्यारी लुक है कोई भी नहीं बता सकता फ्रेंड्स ये आपने चुन्नी से बनाया है ये देखिए रोंग साइड से भी इसकी बहुत ही अच्छी फिनिशिंग है तो फ्रेंड्स मैं इसको कंप्लीट करूँगी आप भी कर लीजिए और फ्रेंड्स अगर आप मेरे चैनल पे नए है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आपको नए नए डिजाइन ऐसे ही सबसे पहले देखने को मिल सके तो मिलते हैं फ्रेंड्स अगली वीडियो में नए डिजाइन के साथ है थैंक यू